नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं cuet पाठशाला, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अभी 2023 के जो बच्चे हैं एडमिशन लेके अपने अपने विश्वविद्यालय में जा चुके हैं। काशी विश्वविद्यालय में बहुत सारे बच्चों का जो पढ़ने का एक ड्रीम था, जो सपना था, वो पूरा हो चुका है। तो कहीं ना कहीं अब इन लोगों से बात करके एक्सपीरियंसेस शेयर कराना चाहिए, आप लोग तक पहुंचाना चाहिए, इन्हें कैसा लग रहा है, कैसे पढ़ाई करी, पढ़ाई करने के बाद और उस समय को कौन कौन सी डिफ़िकल्टीज आई, और अब काशी विश्वविद्यालय में पढ़ने लगे हैं तो यहाँ पे कैसा लग रहा है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम लोग आज जानेंगे। तो आज टॉपर्स टॉक के तौर पे हमारे पास दो बड़े ही विद्वान विद्यार्थी हैं और ये आते हैं एक ऐसे डिपार्टमेंट से, इन्हीं से आप लोग सुनना, जो कि मुझे भी बहुत बेहद पसंद है और मैं उस डिपार्टमेंट से आता हूँ। तो कहीं ना कहीं अपना एक मेरा पर्सनल अटैचमेंट है इस डिपार्टमेंट से और जो ये लोग यहाँ बैठे हुए हैं। तो बहुत कुछ हम लोग जानेंगे, समझेंगे। सबसे पहले तो इन लोग का एक छोटा सा परिचय जानते हैं। तो आप अपना बताइए कहाँ से आए हो और क्या नाम है, दोनों लोग बताइए।
तेजस्विनी दीक्षित, मैं उड़ीसा से आई हूँ।
हाँ, और आप?
और मैं सोनू गुप्ता, बिहार का रहने वाला हूँ।
बिहार कैमूर।
या
सोनू को आप लोग चैनल पे पहले भी देखे होंगे, क्योंकि BHU आने से पहले सोनू जी थे महात्मा गांधी में, बाजू में ही है यहाँ का मेन कैंपस, जिसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं
MGKVP
MGKVP। तो तेजस्विनी दीक्षित और सोनू जी दो लोग हैं। और अभी आप लोग किस डिपार्टमेंट में पढ़ रहे हैं BHU में?
Philosophy.
Philosophy.
Philosophy department BHU में आप लोग का एडमिशन हुआ है। तो कैसा लग रहा है अभी आप लोग को?
बहुत अच्छा।
नहीं, थोड़ा सा लाउड बोलिएगा। <laughs> कैसा लग रहा है
बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है अभी तक का BHU में।
अभी तक का? मतलब 2-3 साल हो गए। <laughs>
मीन्स 2 हफ्ता हुआ है आए, तो अभी तक तो बहुत सही चल रहा है सब कुछ।
अच्छा, और आपको कैसा लग रहा है सोनू जी?
ठीक ही लग रहा है। अभी तो आए हुए लगभग 2 हफ्ते हुए हैं, अब तो आगे का देखा जाएगा क्या होता है, लेकिन फ़िलहाल तक ठीक ठाक चल रहा
हाँ हाँ, ठीक ठाक, सही चल। हम लोग सबसे पहले जानते हैं, क्योंकि बहुत सारे व्यूवर्स हैं जो जानना चाहते हैं कि आप लोग यहाँ तक पहुँचे कैसे, आपकी पढ़ाई कैसे हुई, प्रिपरेशन कैसे करा, तो बताइए कैसे प्रिपरेशन किया आप लोगों ने अपने कोर्स के लिए।
है। देखिए, हम लोगों ने जो हम लोगों का यूजी सब्जेक्ट था, हम लोगों ने उसी के सिलेबस को पढ़ा और मैंने सब थोड़ा सा मुझे कहीं दिक्कतें आ रही थी तो मैंने आपके चैनल पे जो सत्तू सर थे वो फिलॉसफी का बैच चला रहे थे, तो मैंने वो बैच ज्वाइन किया था और मुझे बहुत ही मतलब वहाँ से बहुत मुझे हेल्प हुआ था।
हाँ हाँ हाँ,
और मैं कहूँगा तो मेरी मेहनत और पाठशाला का सपोर्ट यहाँ तक मुझे ले आया।
आप यहाँ तक लिया।
और मैं एक बार सत्तू सर को धन्यवाद देता हूँ और आपको भी और BHU पाठशाला की पूरी टीम को भी धन्यवाद देना चाहता हूँ।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी। और सफलताएं अपने उस रूप में तब ज़्यादा सक्सेस नजर आती हैं जब आप सच में सक्सेस हो जाते हो। लाइक कि हम लोगों ने मेहनत करी, आपने भी मेहनत करी और अब फाइनली उसका रिजल्ट देखने को मिल रहा है। एक बहुत ही बहुत ही पॉजिटिव वे में, तो बहुत अच्छा लगता है। आपने अपना कैसे किया तैयारी तेजस्विनी जी?
मेरा बीए फ़िलॉसफी से ही था, तो मेरा जो सेमेस्टर था जो मैं उसमें पढ़ाई की थी, मैं उसी से सब कुछ कवर किया अपना, और मैं कुछ कोर्स वगैरह नहीं ली थी अपना, उसी से मैं प्रिपरेशन की थी।
हम्म हम्म अच्छा, यूजी का जो सिलेबस था कहीं ना कहीं आपने उसको अच्छे से पढ़ा था तो आपका हो गया।
हाँ, वही मेरे हेल्पफुल रहा।
अच्छा, ये बहुत अच्छी बात है। अच्छा, इस पूरे प्रिपरेशन में आपको डिफ़िकल्टीज भी हुई होंगी, लाइक कि अपने पर्सनल लेवल पे भी, और क्योंकि एग्ज़ाम आपके हाथ में नहीं है, कोई और करा रहा है, तो कुछ अगर आपके ऐसे कुछ एक्सपीरियंसेस हैं like bad experiences with preparation, तो क्या हैं, कौन कौन सी हैं?
बैड एक्सपीरियंस ये रहा कि हम लोग का सेमेस्टर मई में कंप्लीट हो चुका था, हम लोग का रिज़ल्ट आ चुका था मई में ही, और फिर हमारा एग्ज़ाम्स डिले हुआ एनटीए के थ्रू, वो बहुत ज़्यादा डिले की एग्ज़ाम पैटर्न, फिर सेंटर वगैरह में भी दिक्कतें आई, फिर जो उसका रिज़ल्ट था वो भी बहुत डिले किया गया, ताकि फिर हम लोग को यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने तक भी में ही प्रॉब्लम हुआ, जो हम लोग का एट the end session जो है वो नवंबर में हो गया, जो इतना लेट नहीं होना चाहिए था।
हम्म हाँ हम्म हाँ हम्म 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 अच्छा, और बाकी प्लेटफॉर्म को नहीं कुछ करना चाहेंगे? आपका एग्जाम बहुत ही खतरनाक एजेंसी करा रही थी,
बहुत।
एनटीए के लिए कुछ है शब्द आपके पास?
हाँ।
<laughs> मैं तो एनटीए को हमेशा पीछे पड़ा रहता हूँ। हाँ बताओ सोनू, कुछ ऐसा एक्सपीरियंस अपना।
एनटीए के लिए तो कोई मेरे पास शब्द नहीं है, मैं इसको निःशब्द में ही रखता हूँ क्योंकि बहुत तरह की समस्याएं हैं और हम लोगों ने झेले हैं 2022 में, हम लोगों के सीनियर ने भी झेले हैं और मुझे लगता है कि एनटीए फिर 2024 में भी झेलाने की कोशिश करेगा।
<laughs> हाँ करेगा, मतलब बच्चों को अभी से अवेयर हो जाना चाहिए।
हाँ, और बहुत बहुत परेशानियां झेली हम लोगों ने।
अच्छा,
एनटीए ने कई तरह के डाटा मिसमैच कर दिए थे, जिससे हम लोगों का बीएचयू क्या मतलब और भी तरह तरह की जितनी यूनिवर्सिटियाँ थी बहुत डिले हुआ और अब सेमेस्टर एग्ज़ाम भी अब सर पे आने वाला है, तो बहुत समस्याएं झेलनी पड़ी।
कहीं ना कहीं मतलब एग्जाम में डिले, फिर उसके काउंसलिंग प्रोसेस में डिले, तो सेमेस्टर्स में प्रेशर्स आ रहे हैं। अच्छा, और अभी आप लोग ऑलमोस्ट बीएचयू में एडमिशन ले चुके हो, तो बीएचयू के लिए कैसा लग रहा है personal experience with BHU campus?
BHU तो अब बीएचयू ही है और हालांकि अगर कहा जाए तो ये भारत की सबसे सर्वश्रेष्ठ यूनिवर्सिटियों में इसकी गिनती होती है और काफ़ी अच्छा है बीएचयू। अभी तो हम लोगों ने अच्छे से जाना भी नहीं है, हालांकि आगे हम लोग अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे, लेकिन काफ़ी बेटर है।
काफी बेटर है। अच्छा, और आपका कैसा लग रहा है बीएचयू में?
बहुत ही अच्छा लग रहा है बीएचयू में आके।
हाँ
अभी तक तो 2 ही वीक हुआ है हम लोग को यहाँ आए, अभी बहुत कुछ देखना है, सीखना है, जानना है।
नहीं, मैं वो सेंटेंस सुनना चाहता हूँ, लाइक अपना ड्रीम मिल जाए तो कैसा लगता है? आपका भी ड्रीम था कि नहीं था?
हाँ, ये ड्रीम यूनिवर्सिटी ऑलमोस्ट लाखों बच्चों का होता है, उसमें से एक मैं भी थी और मुझे मिल गया, तो मैं तो बहुत प्राउड फील करती हूँ कि हाँ मुझे ये मिला, लकी हूँ कि मुझे मिला है।
<laughs> हाँ नहीं, ये बात बड़ा शॉकिंग है कि लगभग 16 लाख पीजी मिला दो तो 20 लाख बच्चे हो जाते हैं, और BHU में ऑलमोस्ट UG PG मिला के FMC में 30,000 लोगों का एडमिशन होना है, पूरा हर कुछ मिला के, और लाखों में अगर आप अपना पोजीशन बना पाते हो। इसीलिए मैंने बोला टॉपर्स टॉक सीरीज है ये। टॉपर्स टॉक आप लोग को मैंने टॉपर्स बनाया क्योंकि भाई लाखों में अपनी पोजीशन बनाए ना आप लोग, तो इसके लिए तो भाई बधाई के पात्र हो। और BHU के लिए मेरे पास भी बहुत सारे, मैं अक्सर वीडियो में बोलता रहता हूँ कि मध्यम वर्गीय परिवार के लिए बेसिकली मेरा जो एक माइंडसेट है कि ये बेस्ट यूनिवर्सिटी है पूरे भारत में, इससे बढ़िया यूनिवर्सिटी नहीं है। अच्छा, BHU में आप लोग आते ही देखे होंगे कि वो हमारी मांगे पूरी करो, सद्भावना सद्भावना, तो वो जो धरने का एक छवि नजर आई, आप लोगों ने देखा कि नहीं देखा अभी, वो
धरना।
देखिए,
कैसा लगा?
ये तो एक नया था एक, क्योंकि अभी तक ये फेस किया नहीं गया था।
<laughs> फर्स्ट टाइम देखा धरना।
हाँ, मैं तो फर्स्ट टाइम देखी। मतलब ये था कि एक्साइटमेंट था कि ये हो क्यों रहा है, देखना भी था कि क्या रीज़न था, प्रॉब्लम क्या था, क्यों हुआ, यूनिवर्सिटी में ये प्रॉब्लम्स नहीं आना चाहिए लेकिन हो रहा था। तो एक जानना था कि क्या रीज़न क्या था और उसका कंक्लूज़न क्या हुआ।
अच्छा, धरने को लेके सोनू जी भाई ऐसे विश्वविद्यालय से आते हैं, अभी इनका विद्यालय भी विश्वविद्यालय होने जा रहा है, अब फाइनली लास्ट में यू लग जाएगा आपके कॉलेज में भी ना, ऐसा है, मैंने कहीं पे पढ़ा था वो आर्टिकल।
हाँ।
तो सोनू जी जहाँ से आते हैं, अपने आप में यहाँ के जो क्षेत्र में इसके जो ब्रांचेज हैं, वो जो युवा छात्र नेताओं का प्रोडक्शन हाउस है वो ये कॉलेज है। तो आप अपना एक्सपीरियंस बताइए कि आपको कैसा लगा है धरना देख के, पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बताइए।
देखिए, सबसे पहले तो अगर बात की जाए तो विश्वविद्यालय में ये होने नहीं चाहिए।
हाँ,
अगर ये हो रहे हैं तो कहीं न कहीं विद्यार्थियों को ये प्रॉब्लम मिल रहा है और तभी वो हो रहा है।
तभी वो कर रहे हैं।
अगर आप इतने बड़े विश्वविद्यालय में आके आप ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। जो एडमिशन सेल है, विश्वविद्यालय प्रशासन है, वो कहीं न कहीं अपने कार्यों का निर्वहन नहीं कर पा रहे हैं, तभी तो बच्चों को समस्याएँ आ रही हैं।
लैग कर रहा है, कमी कर रहे हैं।
और ज़ाहिर-सी बात है अगर समस्याएँ नहीं आएँगी, तो किसको पड़ा है कि कौन जाएगा धरना प्रदर्शन में। यहाँ तो क्लासेस से टाइम नहीं मिलती, इतना बड़ा कैंपस है कि पैदल चल-चल के हालत खराब हो जाती है।
थक जाता <laughs>
तो मुझे तो नहीं लगता किसी को ऐसे टाइम होगा कि जाएगा धरना करने। कहीं न कहीं विश्वविद्यालय की कमी है।
कमी है, इसके लिए अपने हक की मांग कर रहे हैं।
हाँ। हाँ।
तो पॉजिटिव ये है कि अपने हक की मांग के लिए करना चाहिए, लेकिन उसके बैकग्राउंड में ये भी इमेज बनती है कि कहीं ना कहीं जो हमारा एडमिनिस्ट्रेशन है वो लैग कर रहा है, लैग कर रहा है, तो बच्चे अपनी मांग को पूरा करने के लिए वो धरने पे बैठ जाते हैं।
हाँ, ये करना चाहिए, संवैधानिक तरीके से करना चाहिए। हुँ।
अच्छा, अभी तो जो धरने हुए, धरने तो के विषय होते हैं जनरली, हमारे हॉस्टल्स में फूडिंग अच्छी नहीं है और हमारा मेडिकल हेल्थ सेंटर जो है वो अच्छे से काम नहीं कर रहा है। लेकिन अभी जो कुछ विषय आए हैं, परी जी तेजस्वनी जी बताएंगी इस पे कि कुछ गर्ल्स रिलेटेड टॉपिक्स होंगे। स्टार्ट याद आया सेफ्टी को लेके, तो वो पॉइंट्स लाइक छेड़खानी का।
सेफ्टीज।
तो पहले तो मैं ये जानना चाहूंगा कि विश्वविद्यालय में आपको 2 हफ्ते हो गए, क्या कभी ऐसे सिचुएशन आई व्यक्तिगत रूप से पर्सनल लेवल पे कि नहीं सर मैंने भी फेस किया कि ये कैंपस तो सेफ नहीं है, तो क्या लगा आपने कभी ऐसा फेस किया हो? कुछ स्टोरी जैसी बताना चाहें बताइए।
अभी तक तो ऐसा कुछ हुआ नहीं है, ऐसा कुछ फील नहीं हुआ है और अपना लिमिटेशन को देख के ही रहना चाहिए। अभी तक तो ऐसा कुछ हुआ नहीं है।
अच्छा, मतलब जनरली आप अभी कुछ ऐसे सिचुएशंस नहीं क्रिएट हुए हैं।
नहीं हुआ, हाँ।
फिर भी कैसा लगता है कैंपस आपको? कभी ऐसा तो हुआ होगा ना कि रात को 9 बजे जा रहे हो, इमरजेंसी में कोई काम आ गया, तो कभी लगा क्या अनसेफ फीलिंग या डर रहे हो, डर के निकल रहे हो?
नहीं, अभी तक तो ऐसा कुछ नहीं लगा।
अभी तक तो ऐसा नहीं है। ओके, इसमें फिर भी मैं चाहूँगा कुछ और ऐड किया जाए, लाइक कि लड़कियों को, जो आप तो पीजी में हो, आपके तो एक्सपीरियंसेस हैं, बड़े हो, बहुत सारी चीज़ें आपने पहले देखी होंगी, सोसाइटी में पढ़े होंगे, देखे होंगे, जाने होंगे।
हम्म।
जो छोटी बच्चियां हैं ऑलमोस्ट जो यूजी के आती हैं, 17-18 साल की लड़कियां होती हैं, फर्स्ट टाइम घर से बाहर आ रही हैं, तो आप उन्हें क्या सजेस्ट करना चाहोगे?
मुझे यही सजेशन देना है कि अगर नीड है, इमरजेंसी है तो जाओ, और अगर ऐसा कुछ नहीं है तो एंटरटेनमेंट के लिए घूमने के पर्पज़ से तो नहीं ही जाना चाहिए रात में, क्योंकि अपना सेफ्टी हमें खुद देखना होगा।
रात में।
क्योंकि जब हम जन्म लिए हैं तो अकेले लिए हैं, तो अपना सेफ्टी भी हमको खुद अकेले देखना पड़ता है ना कोई।
देखो ये फिलोसफी वाले हैं भाई, हाँ बहुत बढ़िया।
हाँ, कोई हमारे साथ नहीं रहता है ना, हमको हमारे सेफ्टी खुद देखना पड़ता है। अगर हमको एक टाइम मिल रहा है, टाइम लिमिटेशन है 10 बजे तक का, तो हम 10 बजे के अंदर ही क्यों ना सारा काम अपना ख़त्म कर लें। क्या ज़रूरत है हमको कि 10 बजे के बाद निकलना। अगर हम कॉलेज जा रहे हैं, अगर हमको कुछ चाहिए ही तो आते समय हम लेके अपने रूम पे, हॉस्टल पे, पीजी पे, जहाँ भी रहते हैं हम जा सकते हैं। क्या ज़रूरत है कि वर्क को पेंडिंग रखना कि अभी नहीं रुक के चला जाएगा। क्योंकि यहाँ तो कोई है नहीं ना, यहाँ हमारे पेरेंट्स नहीं होते हैं, यहाँ हम पढ़ने आ रहे हैं, हमको हमारे सेफ्टी देखना पड़ता है। अगर अकेले रह रहे हैं तो और सेफ्टी रखना पड़ता है। और एक पॉइंट ये भी हो सकता है कि हमको ज़्यादा, यहाँ तो हमारे लिए सब कुछ स्ट्रेंजर ही हैं, सब अननोन ही रहते हैं, तो ये भी नहीं कि ज़्यादा सबसे मिल लिया जाए या सबको अपना चीज़ें बता दिया जाए कि हाँ मैं यहाँ से आई हूँ, कि ये है, वहाँ रहती हूँ, यहाँ रहती हूँ। अपना सेफ्टी को खुद ही ध्यान देना चाहिए।
मीन्स फर्स्ट है कि आप अपने बारे में स्वयं सोचना शुरू करें। वो बात अलग है कि आपसे कुछ होता है तो हेल्प के लिए लोग आ जाएंगे, मदद करने आ जाएंगे, लेकिन आप अपने से ही सावधानी नहीं देख रहे हो स्वयं के लिए, तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, राइट।
हम्म।
बहुत बढ़िया सुझाव है आपका, बहुत ही बढ़िया।
एक गर्ल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, एक लड़की के ही पॉइंट ऑफ व्यू आपने सुना, और कहीं ना कहीं मुझे इस बात का बहुत खुशी है कि आपने जो भी पॉइंट शेयर किए हैं, जनरली इस पे क्रॉस क्वेश्चनिंग हो जाता है, नहीं हम 10 बजे जाएंगे, हमारी सेफ्टी होनी चाहिए, तो जाओ, इसमें कोई नहीं रोक रहा है, लेकिन क्यों जा रहे हो, जब इमरजेंसी है तब आप जाओ, ये बात बहुत बढ़िया है। कोई मेडिकल इशूज हैं तो आप जाओ, या कोई और काम हो जाए तो जाओ, लेकिन इंटरटेनमेंट पर्पस से, घूमने के पर्पस से रात में 2 बजे 3 बजे, ये कोई मेथड नहीं है। नहीं तो फिर हो जाएगा आ बैल मुझे मार। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है ये पॉइंट बहुत keep everyone keep in mind. Last में एक सुझाव मैं भी देना चाहूंगा, अपनी मोबाइल में मस्ट है कि आप आसपास के जो हेल्पलाइन नंबर्स हैं, ठीक है, लाइक गर्ल्स के लिए वुमेन हेल्पलाइन नंबर लाइक, और एम्बुलेंस के, और जो नज़दीकी थाने हैं वो, और कुछ BHU के हैं, मैं अपने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा बहुत सारे हेल्पलाइन नंबर कैंपस वाले, वो आप सभी लोग अपने मोबाइल में ज़रूर रखें, जिससे कि कभी ज़रूरत पड़ जाए तो आप लोग उसको यूज कर सको, ठीक है। अच्छा, एक और क्वेश्चन है, ये BHU आपको रील्स में देखने को मिला, जनरली आपका एडमिशन नहीं हुआ था, आपने रील्स में BHU को बहुत देखा, तो रील्स और रियल में क्या चेंजेस नजर आ रहा है, दोनों लोग बताइए।
देखिए, रील्स जो हम देखते हैं वो 15 सेकेंड 20 सेकेंड, और यूट्यूब पे जो वीडियो हम लोग BHU का देखते हैं वो 10 सेकेंड, 10 मिनट 5 मिनट।
हाँ।
लेकिन अगर आप रियल BHU में आके आप व्यक्तिगत आते हैं और देखते हैं तो मुझे लगता है कि आपको 3 दिन 2 दिन तो कम से कम देना पड़ेगा, क्योंकि BHU इतना बड़ा कैंपस है और आप 15 सेकंड की वीडियो में 10 मिनट की वीडियो में क्या देखेंगे? वो तो आप उतना ही देखेंगे ना जितना वो सामने वाला आपको दिखाएगा, लेकिन वास्तविकता तो कुछ और है यहाँ की। और अगर आप रील्स और रियल BHU की बात करें तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है, इसकी मतलब तुलना नहीं किया जा सकता है।
मतलब बढ़िया है, बहुत बढ़िया है,
बहुत बढ़िया है। रियल BHU का आप तभी उसको जान सकते हैं जब आप यहाँ एंट्री करेंगे और विभाग में घूमेंगे, डिपार्टमेंट में जाएंगे, सारी चीज़ें घूमेंगे, देखेंगे तो आपका एक अलग एक्सपीरियंस होगा।
बहुत बहुत अच्छा लगा कि चलो ये पॉजिटिव इमेज बन रही है कि रियल में ज़्यादा अच्छा है, कोई भी चीज़ वास्तव में खूबसूरत ज़्यादा लगती है, ये मैंने भी कहीं पढ़ा हुआ है।
और इसकी खूबसूरती तब बढ़ जाती है जब आप भारत के सबसे प्राचीन शहर वाराणसी में माँ गंगा के किनारे बसे एशिया के सबसे बड़े आवासीय विश्वविद्यालय में आपको जब पढ़ने का मौका मिलता है, इससे बड़ी सौभाग्य की बात और कुछ नहीं हो सकती है।
सबसे बड़े मौका मिलता है, बहुत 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 ये एक पॉजिटिविटी है माइंड में लेके आओ यहाँ पे। आपको कैसा लगा?
अकॉर्डिंग टू मी, मैं रील्स वगैरह में देखा करती थी तो वो सही बात है कि 15 सेकेंड का ही होता था, और प्रॉपर हम लोग घर पे रहते हैं तो एक जगह प्रॉपर बैठ के देखते हैं या खड़े होके देखते हैं, बट यहाँ आके चल के पता चलता है कि सही में BHU बहुत बड़ा है।
थक जा रहे हो क्या?
<laughs> बहुत।
कैंपस रास्ता भूलते हो कि नहीं?
मैं मैप का यूज करता हूँ।
हाँ, मैं तो
हाँ।
हाँ।
फर्स्ट डे में ही भूल गई थी।
मेरे को ना जब मैं एडमिशन लिया था तो मेरा एक मेमोरीज था, हैरी पॉटर मूवीज मैंने देखी थी, तो मुझे ऐसा लगता था ना कि साला मैं ये कोई मैजिकल कॉलेज में आ गया हूँ कि कई सारे रास्ते हैं अंदर घुसने के, खासकर आर्ट्स फैकल्टी सबसे बड़ा,
हाँ,
हाँ, चारों तरफ से।
वो उसके कई रास्ते हैं <laughs> चारों तरफ से रास्ते, और हमेशा कंफ्यूज हो जाता था। तो मुझे डर, जबकि मुझे पता है कि मैं इस रास्ते से एंट्री लिया हूँ तो भी मैं अपने क्लास तक जा सकता हूँ, लेकिन रिस्क नहीं लेना है, पता नहीं भटक जाऊँ।
हम्म।
तो मैं क्या करता था, नहीं follow the routes, proper follow routes करता था, जिससे कि फालतू का घूमना पड़ता। लेकिन अगर थोड़ा सा रिस्क ले लो और घूम के बिना घूमे जाओ तो पहुंच जाओगे, लेकिन डर बनी रहती थी।
हम्म,
वो बहुत अच्छी मेमोरीज रही है। अच्छा, बाय the way campus में सबसे अच्छा क्या लग रहा है, मतलब कौन सा प्लेस अच्छा लग रहा है? मतलब वीटी है, लाइब्रेरी है, डिपार्टमेंट है, आर्ट्स फैकल्टी है, मैत्री का चौरा, मतलब कौन सा प्लेस अच्छा लगा?
वीटी और लाइब्रेरी ही बेस्ट।
कौन सा? सेंट्रल लाइब्रेरी गए?
हाँ, सेंट्रल लाइब्रेरी।
Central library,
हाँ।
हाँ, सेंट्रल साइबर दोनों।
चलो बहुत बढ़िया, अति उत्तम रहा ये पूरे जो विचार रहे इन लोगों के। ये लोग दर्शन के विभाग से आते हैं, ये लोग दार्शनिक विचारधारा रखते हैं। आने वाले समय में हम लोग इनके विचार पढ़ेंगे। हो सकता है कि ये लोग समाज कल्याण में अपना पूरा जीवन ही दे दें, क्योंकि ये डिपार्टमेंट आता ही बनाया ही उसी मकसद से गया है, जीवन, मानव जीवन कल्याण के लिए। तो मुझे बहुत खुशी हुई कि मैं ऐसे लोगों से मिला और बहुत सारी शुभकामनाएं देता हूँ। महादेव से प्रार्थना करूंगा आप लोग मुस्कुराते रहें, खूब पढ़ाई करें और ये दर्शन और आध्यात्म के क्षेत्र में खूब उपलब्धि हासिल करें। बहुत सारी शुभकामनाएं हैं, निरंतर प्रगति करिए, आगे बढ़ते रहिए। हर हर महादेव। बहुत बढ़िया कन्वर्सेशन, छोटा रहा और हाँ 17 मिनट।